और हर्याना में दस सीटों को लेकर सत्ता के महा संग्राम में लड़ाई दिल्ट्रस्प मोल पर आ चुकी हैं। दसमें से एक सीट दिल्ली ससटी है। गुरू ग्राम जिसको साइबर सिटी कहा जाता है। गुरू ग्राम लोकसभा काफित चर्चाओं में हमेशा से रहा है। लोकसभा सीट पर बहुत सारी लड़ाईयां देखनों को मिली हैं। स्यासत के लड़ाईयां। यहां कॉंग्रेस ने राजबबर को टिकट दी है। मशूर अभी नेता हैं और पूर्पसांसत भी हैं। के सामने कोई नहीं टिक पाएगा। तो दूसी तरफ कॉंग्रेस के नेताओं के तरफ से कहा जा रहा है कि अब लड़ाई कुछ और हो चुकी है। जेजेपी के अपने दावें, एनलो के अपनी बातें यह रेपोर्ट देखे। पांच बार की सांसद और उत्तर प्रदेश के कॉंग्रेस प्रभारी रहे। चेलिबरिटी चेहरे पर महर लगा दी। राज बबर हुड़ा गुट की पसंद थे तो कैप्टन अजे यादाओ एसार के ग्रूप के। 10 में से 9 सीटों पर कॉंग्रेस एक सीट कुरुक्षेत्र में आमाद्मी पाटी मैदान में हैं। गुरुग्राम सीट पर राज बबर के नाम पर महर लगने के साथ कॉंग्रेस ने अपने कोटे की सभी 9 सीटों पर उमिद्वारों का एलान कर दिया है। कॉंग्रेस ने राज बबर को गुरुग्राम से उमिद्वार बना कर स्थानिय समिकरन साधने के साथ साथ बीजेपी सांसद और मोधी सरकार के मंत्री रहे। राव इंद्रशीत के सियासी बर्चसों को तोड़ने का दाउं चला है। गुरुग्राम सेट पर बड़ी संख्या में पंजाबी और मुस्लिम वोटर है। राज बबबर पंजाबी समुदाय से आते हैं जबकि पहली पत्नी मुस्लिम थी। इस तरह राज बबबर को दोनों ही समुदाय का वोट मिल सकता है। सिने स्टार राज बबबर को अपने फिल्मे फैन के साथ भी मिल सकते हैं। नों का इलाखा गुरुग्राम सेट के तहत आता है जो राज बबबर के पीछे मजबूत ही से खड़ा हो सकता है। गुरुग्राम सेट में नुह जिले की तीन विधान सभा सीटे हैं। जिसमें नुह बुनाना फिरोजपूर जिरका है, मुसलिम बहुल्य इलाका कॉंग्रेस का परंपरागत कर रहा है। नुह में मुसलिम वोट बैंक कॉंग्रेस के हक में रहा है। यही बज़ाए कि बीजेपी हर लोग सभा चुनाव में यहां से पिछड़ती रही है। यही समीकरन राज बबर के लिए चुनाव में थोड़ा आसान हो सकता है। कॉंग्रेस ने S.R.K. गुट की कोशिशों के बाद भी अजय यादो की बज़ाए हुड़ा खेमे के राज बबर को एहमियत दी है। लगतार गुरुग्राम में तीन चुनाव में राव इंदर जीत सिंग ही जीतते रहे हैं। 2019 में राव इंदर जीत सिंग बीजेपी में रहते हुए चुनाव जीते कैप्टन अजय सिंग यादो यहां से कॉंग्रेस के हार गए। 2014 में राउंदर जीत सिंग चुनाव जीते जबकि जाकिर हुसैन हार गए कॉंग्रेस के राउ धरम पाल भी इस चुनाव में हार नौ में राउंदर जीत सिंग कॉंग्रेस में थे और चुनाव जीते जाकिर हुसैन बीएसपी में थे हार गए सुधा यादो भी बीजेपी में और चुनाओं में हार मिली। अलाकि बाद में अमर्सिंग के चलते समाजवादी पार्टी छोड़ कॉंग्रेस में जाते हैं। और मोदी सरकार के मंत्री राविंद्रजीत सिंग के सियासी बर्चसु को तोड़ने का बड़ा दाउं चला है। फिर रिपोर्ट खबरें अभी तक